हेलो दोस्तों, जैसा कि सर्दियों का मौसम चल रहा है तो इसमें हम क्या करते हैं, एक दिन में हम पाँच से छः बार तक चाय पी लेते हैं। दोस्तों, अगर हम कोई भी चीज़ का सेवन एक लिमिट में करें तो अच्छा रहता है, लेकिन अगर हम लिमिट से ज़्यादा किसी चीज़ का सेवन करते हैं तो वो नुकसान देता है। तो इसी तरह से अगर हम ज़्यादा मात्रा में चाय पीते हैं तो क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं उससे हमारे शरीर को, इस बारे में हम आज बात करेंगे। तो आइए चलिए शुरू करते हैं। तो हम बात करते हैं चाय पीने से हमारे शरीर को होने वाले सबसे पहले नुकसान की, जो कि हम सुबह उठते ही खाली पेट चाय पीते हैं, जिसको हम बेड टी बोल देते हैं। इससे क्या होता है कि जो हमारे शरीर में खाने को पचाने के लिए जो ज़रूरी एंजाइम्स होते हैं, जिनको हम डाइजेस्टिव एंजाइम्स कहते हैं, वो सिक्रीट होना कम हो जाते हैं और हमारे शरीर में डिहाइड्रेशन की दिक्कत भी हो जाती है।
जिसकी वजह से
हमारे पेट में गैस बनना और कॉन्स्टिपेशन की दिक्कतें होना शुरू हो जाती हैं। तो मैं ये एडवाइस करूँगी कि आपको खाली पेट चाय नहीं पीनी है, उसकी जगह आपको एक गिलास गर्म पानी पीना चाहिए और कुछ नाश्ता करने के बाद आपको चाय पीनी चाहिए। अब हम बात करते हैं उन लोगों की जो लोग खाने के बाद चाय पीने का शौक़ रखते हैं। इससे क्या होता है, जो भी हमने खाने के टाइम पे हमारे खाने में जितने भी हेल्दी न्यूट्रिएंट्स होते हैं या जैसे कि आयरन है, तो जो चाय होती है उसके अंदर होता है टैनिक एसिड, जो कि हमारे शरीर में आयरन को एब्जॉर्ब नहीं होने देता, जिसकी वजह से क्या हो जाता है, हमारे शरीर में खून की कमी हो जाती है, जिसको हम एनीमिया कहते हैं। तो आप अपनी इस हैबिट को भी चेंज करें, आपको खाने के बाद चाय नहीं पीनी है। अब हम बात करते हैं कि चाय पीने से हमारी नींद और बीपी कैसे अफेक्ट होते हैं। तो जैसा कि हम सबको पता है कि चाय के अंदर कैफ़ीन होता है। कैफ़ीन को अगर हम कम मात्रा में लेते हैं तो वो हमारे शरीर को एनर्जी देता है, लेकिन अगर उसकी मात्रा बहुत ज़्यादा हो जाए तो उसका असर उल्टा दिखना शुरू हो जाता है। जैसे कि हमें नींद की कमी हो जाती है, एंजाइटी लगती है, हमारा स्वभाव थोड़ा चिड़चिड़ापन आ जाता है। और अगर लोगों को बीपी की दिक्कत है, it means अगर कुछ लोगों का बीपी अगर लो है, अगर वो चाय पी रहे हैं तो उनके लिए ठीक है, लेकिन अगर कुछ लोगों का बीपी हाई है पहले से और वो ज़्यादा चाय का सेवन करते हैं तो वो और ज़्यादा बढ़ जाता है, जिससे कि उनको नुकसान हो सकते हैं। तो जिन लोगों का बीपी ज़्यादा है उनको चाय नहीं पीनी चाहिए, उनको अवॉइड करना चाहिए। अब हम बात करते हैं कि चाय पीने से फ़ैट कैसे बढ़ता है। तो चाय में होते हैं मिल्क और शुगर, जो कि अच्छे अमाउंट में जिनमें फ़ैट होता है। और अगर हम दिन में पाँच से छः कप चाय भी पीते हैं तो कम से कम एक दिन में हम ढाई सौ से तीन सौ कैलोरी एक्स्ट्रा ले लेते हैं, जिससे कि हमें लगता है कि हमने ज़्यादा कुछ खाया नहीं है, फिर भी फ़ैट कैसे बढ़ता जा रहा है। तो वो फ़ैट ये एक्स्ट्रा चाय पीने से आ रहा होता है। तो आप दिन में करें, ज़्यादा से ज़्यादा अगर आपका मन करता है तो दो बार ले सकते हैं।
दोस्तों, बात करते हैं रोड साइड टी की। तो ये बिल्कुल भी हेल्दी नहीं होती है। अगर आपको चाय पीने का मन होता है तो आप अपने घर पर बनाकर पीजिए, क्योंकि जो बाहर चाय बनती है इस तरह से रोड साइड में, उसमें क्या होता है, एक ही पतीले में जो हम चाय पत्ती यूज़ करते हैं उसी को बार बार गर्म कर कर के लोग चाय बना रहे होते हैं, उसको फेंकते नहीं हैं, उसी में और ऐड करते रहते हैं, जो कि बिल्कुल भी हेल्दी और हाइजीनिक नहीं होती है। तो इससे आपको बीमारियाँ हो सकती हैं। तो आपको रोड साइड चाय नहीं पीनी चाहिए। और एक बात और, कुछ लोग क्या करते हैं, चाय इकट्ठा बना लेते हैं और उसको एक बड़ी केतली में रख देते हैं और बार बार पीते रहते हैं। तो ये भी बिल्कुल अच्छा नहीं है। जो पुरानी चाय हो जाती है हमको नहीं पीनी चाहिए, उससे हमें पेट में गैस की दिक्कतें बहुत ज़्यादा हो जाती है। अब हम बात करते हैं कि क्या चाय पीने से फेस पर पिंपल्स ज़्यादा हो जाते हैं। तो सभी को तो नहीं, लेकिन कुछ लोगों की स्किन जिनकी ऑयली होती है उनको ये दिक्कत हो सकती है, क्योंकि चाय में जो हम मिल्क ऐड करते हैं उससे क्या होता है, जो हमारी सेबेशियस ग्लैंड होती हैं उनसे सीबम का सिक्रेशन बहुत ज़्यादा होना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से आपके फेस पर पिंपल हो सकते हैं। तो ये दिक्कत सभी को नहीं, बस ऑयली स्किन वालों को फेस करनी पड़ती है। दोस्तों, आप लोगों ने सुना होगा कि कुछ लोग कहते हैं कि ज़्यादा चाय पीने से हमारे शरीर की हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं। तो आपने बिल्कुल सही सुना है। होता क्या है कि जब हम ज़्यादा चाय पीते हैं उसमें होता है फ्लोरीन, तो जो हमारी हड्डियों में कैल्शियम होता है उसकी जगह फ्लोरीन ऐड होने लगता है, इसकी वजह से हड्डियाँ कमज़ोर होना शुरू हो जाती हैं, जिसको हम फ्लोरोसिस कह देते हैं। तो ज़्यादा चाय पियेंगे तो आपके शरीर की हड्डियाँ कमज़ोर हो सकती हैं। और बात करते हैं ईसोफेजल कैंसर की, वो तब होता है कि कुछ लोगों को शौक़ होता है कि गरम-गरम चाय है, अरे हम तो इसको दो मिनट में पी जाएंगे, तीन मिनट में पी जाएंगे। कुछ लोग ऐसा करते हैं, उन्हें लगता है कि हम कितना बड़ा काम कर रहे हैं इतनी गर्म चाय को जल्दी से पी के, लेकिन वो ये नहीं जानते कि वो अपने शरीर का नुकसान कर रहे हैं। ज़्यादा गर्म चाय पीने से आपकी जो इसोफेगस होती है, जिसमें आपका खाना पीना जाता है, कोई भी पीने की चीज़ जिस नली में से होकर जाती है, वो गर्म चाय उसको नुकसान पहुंचा रही होती है। इतना हो सकता है कि अगर आप रेगुलर में इतनी गर्म चाय पियेंगे तो उससे आपकी खाने की नली में कैंसर तक भी हो सकता है। तो ज़्यादा गर्म चाय पीना अवॉइड करें। अब हम बात करते हैं चाय से होने वाले सबसे बड़े साइड इफ़ेक्ट की, जो कि है एडिक्शन। It means इसकी चाय पीने की आदत हो जाना। कुछ लोग कहते हैं कि अगर हम चाय नहीं पीते सुबह उठकर तो हमें लगता है हम बीमार हैं, हमें नींद आ रही है, हमारे सर में दर्द हो रहा है, या कुछ काम करने का मन ही नहीं करता, इतने हम चाय नहीं पी लेते। तो आप अपनी आदत बदलने के लिए क्या कर सकते हैं, सुबह उठकर आप हर्बल टी ले सकते हैं। और अगर आप दिन में चार से पाँच कप चाय पीते हो तो उसकी क्वांटिटी कम कर दीजिए, आप दिन में दो बार चाय ले लीजिए। तो इस तरह से आप अपनी और अपने शरीर की हेल्प कर पाओगे। मैं ये नहीं कहती दोस्तों कि चाय बिल्कुल मत पियो, पियो, लेकिन आप एक लिमिट में पियो जिससे कि आपके शरीर को नुकसान ना हो। दोस्तों, अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया हो, आपको लगा हो कि मैंने कुछ आपको इन्फॉर्मेटिव चीज़ बताई है, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।